हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University में, जहां पे हम अपना कोर्स Candlestick Pattern के बारे में कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं इन्वर्टेड हैमर के बारे में। इससे पहले के वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो वो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा, जिससे आपको थोड़ा बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड स्पेक्ट्रम में आपको ख्याल आए। तो आज बात करेंगे इन्वर्टेड हैमर में, जो एक तरह की Bullish इंडिकेटर है कि जिससे हमें पता चलता है कि अब मार्केट में मंदी का समय ख़त्म हो गया और अब मार्केट में तेज़ी आने वाली है। तो अगर हम देखें तो इस तरह की हमको ये इन्वर्टेड हैमर देखने को मिलती है। जो नॉर्मल हैमर है, जो इससे पहले के वीडियो में बात करी थी, उससे ये पूरा उल्टा होता है, लेकिन काम दोनों का एक ही है। वो हैमर भी Bullish थी, ये भी Bullish है। इसमें कोई कलर का प्रेफरेंस नहीं रहता है और इसमें कोई लोअर शेडो नहीं होती, जबकि हैमर में थोड़ी सी lower shadow upper shadow allowed थी, लेकिन इसमें कोई भी लोअर शेडो नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे प्राइस डाउन नहीं होना चाहिए, ओपनिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर रहना चाहिए या फिर ओपनिंग से थोड़ा नीचे रहना चाहिए, लेकिन डाउन शेडो नहीं होनी चाहिए। अपर शेडो डबल होनी चाहिए बॉडी से, जो इसकी जो वीक है वो इस बॉडी से डबल होनी चाहिए इन्वर्टेड हैमर में। तो ये देखिए, ये अगर Bullish ट्रेंड दिखा रही है तो ये कब दिखेगा हमें? जब लंबी मंदी आएगी तभी हमें ये देखने को मिलेगा। अगर ये Candle हमको बीच में कहीं पे देखने को मिल जाए तो इसका कोई महत्व रहता नहीं है। लंबी गिरावट के बाद अगर ये हमको Candle दिखे तो इसका मतलब है कि अब मार्केट में जो बेचने वाले है उसकी संख्या कम हो गई है और अभी मार्केट में ख़रीदारी ज़ोरों शोरों से होगी, तो हमको भी इसमें पार्ट ले लेना चाहिए, हमको भी थोड़ी बहुत ख़रीदारी कर लेनी चाहिए। तो ये देखिए, लंबी गिरावट के बाद ये देखिए हमें इन्वर्टेड हैमर देखने को मिला और फिर सीधा का सीधा मार्केट ऊपर जाने लगा। तो यहाँ पे हम अपना ख़रीदारी कब करेंगे, तो इसका जो लोअर पार्ट है उसको हमें रखना है स्टॉप लॉस, और जो इसका अपर पार्ट है जहाँ पे हमको कर देना है खरीदी, या फिर इसकी जो दूसरी Candle है वहाँ पे हमको बाइंग कर लेना चाहिए। इसके अगर हम कुछ पॉइंट देखें तो works when forms at bottom of bearish trend, तो जब लंबी गिरावट के बाद ये फॉर्म होगी तभी ये हम अप्लाई कर सकते हैं कॉन्सेप्ट। और इसके बाद इस Candle के बाद हमें अगर ग्रीन Candle दिख जाए तो ये पूरा का पूरा संकेत है कि अब Bullish ट्रेंड आने वाला है, इसका पूरा का पूरा इंडिकेशन हमको मिल जाता है। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। तो जल्दी से इस लेक्चर को कर दीजिए लाइक, अपने दोस्तों को शेयर, और हमारी यूनिवर्सिटी में एनरोल होने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब के बटन को दबाना है और ये बाजू में जो आपको बेल दिख रहा है अलार्म, वो आपको दबा देना है, जिससे हमारे लेक्चर्स आपको कंटिन्यूसली मिलते रहें। ऐसे लेक्चर के लिए हमको सब्सक्राइब कर लीजिए, फॉलो करते रहिए। Thank you.